तारीक 11 दिसंबर 2017 समय रात के 10 बज कर 10 मिनट साइन्स चैनल ने पूरी दुनिया के टेलिविजन पर रामाइन काल के रामसेतू का एक वीडियो प्रकासित किया जिसमें नासा ने रामसेतू का एक सैटलाइट इमेज जारी किया उस वीडियो क्लिप को जब पूरी दुनिया ने देखा तो सब के होश उड़ गए पूरी दुनिया के निजर स्रेलंका और भारत के बीच रामसेतू पट्टिक गई क्योंकि रामसेतू के तजबीर को इस तरीके से नास तक इसे ने दिखाया और नाहीं कभी इसकी कोशिश की गई जिस मुद्दे को लेकर भारत में सदियों से बहस चल रही थी उस मुद्दे परमानू नासा ने पुर्न विराम लगा दिया दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में आज आज आप जानेंगे आखिर नासा के विज्यानिकों ने राम सेतू पर क्या बोला और उनके मुताबिक ये रामा इनकाल का है या नहीं इसके साथे साथ आप ये भी जानेंगे कि आकिर भारते विज्यानिकों का राम सेतू पर क्या विचार है नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है अधबुट टीव इंडिया योडियो चैनल में वीडियो चाल लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलीगा तो चलिए इस वीडियो की शिरुवात का लेते हैं रामाईन के युद्ध कांड में राम सेतू के निर्मान का वर्नन किया गया है राम सेतू को आर्किटेक्ट नल और नील की देखरेक में बनाने में पांस दिन लगे थे ऐसा माना जाता है कि राम सेतू चूना पत्थर की पूरी एक स्रंखला से बना है ये करीबं 30 किलोमेटर लंबा और 3 किलोमेटर चौड़ा है ये भारत के पंबन द्वीब के धनुसकूरी से शुरू होता है और स्रिलंका के मनार दीपर समाप्त होता है इन छेत्रों में समुद्र बहुत ही उतला है रामा इन में उलेख है कि ये पुल पत्थरों से बनाए गया था और ये पत्थर, नल और नील के इस पर्ष से पानी में तैरते थे समुद्र में इन चटानू की गहराई लगभग तीन फूट से लेकर तीस फूट के बीच है कहा जाता है कि पंदरवी शताबदी में इस धांची के जरिये रामेशुर्म से मननार तक जाय जा सकता था लेकिन 1480 में ये चक्रवाद के चलते टूड गया चलिए अब जान लेते हैं कि नासा के विज्ञानिकों ने राम सेतू पर क्या कहा डिस्कपरी कम्मुनिकेशन के निर्मित सो एंशेंट लैंड ब्रिज का प्रोमो साल 2017 में रिलिस किया गया था इस प्रोमो में बताय गया था कि रामेशुर्म के पंबन द्वीब से स्रिलंका के मनाड द्वीब के बीच 30 मिल से जादा की एक सरंखला चटानों से बनी है जो 7000 साल पुरानी है इसमें कहा गया कि सैंड बार प्राकरतिक हो सकते हैं लेकिन उनकी उपर रखे पत्थर को कहीं दूर से लाकर किसी ने यहां पर रखा था यह सैंड बार लगभग 4000 साल पुरानी है यह अजीब है कि बालों की उपर रखी चटाने बालों से ज़्यादा पुरानी है इस सो में नासा की सैटलाई तजवीरों का हवाला देते हुए चटानों की स्रंखला को प्राकृतिक नहीं बलकि मानव निर्मित बताया है दिल्चस बात तो यह है कि धनुसकोडी और मन्ना रुद्वीब के बीच समुदर किनाडू की कारबन डेटिंग रामाईन के तारिक से मेल खाती है भू विग्यानिकों ने नासा की तरब से लिएक तजबीरों को प्राकृतिक बताया है विग्यानिकों ने अपने विश्लेशन में ये पाया कि 30 मिल लंबी ये स्रंखला चेन मानव निर्मित है अपने विशलेशन में भूव इक्यानिकों को ये पता चला कि जिस सैंड पर ये पत्थर रखा हुआ है ये कहीं दूर जगह से यहाँ पर लाएगे है उनकी मताबिक यहाँ पर लाएगे पत्थर कड़िवन साथ हजार साल पुराने है जबकि जिस सैंड के उपर इस पत्थर को रखा गया है वो महज सिर्फ 4,000 सार पुराने है खास बात तो ये है कि हमारे पौडाने गरंदों के अनुसार भी रामाइन की घटनाओं का जो समय बताय जाता है वो भी यही है निसकर्स तक पहुँचने के लिए विग्यानिकों ने समुदर के बढ़ते जलस्तर और विभन न माइक्रो औरगनिजम के अविसेसों की कर्बन डेटिंग का सहरा लिया इससे मिले समय को विग्यानिकों ने रामाइन काल से जोड़ा तो दोनों की टाइमिंग एक समान पाई गए लेकिन इस बात को और भी पुक्ता करने के लिए विग्यानिकों ने वालमी के रामाइन का सहरा लिया जिसमें वालमी की रामाईन के दर्जतारों की स्तिती का पता लगा कर प्लैनेटोरियम सौफ्टेर से उस काल का समय निकाला गया ये अवधी करीबन 7000 साल पुरानी बताई गई इसके बाद तब से अब तक समुद्र में जलस्तर में आये बदलाव की गरना की गई पता चला कि तब से लेकर अब तक समुद्र का जलस्तर 3 मीटर बढ़ चुका है और आपको जानकर रियास चली होगा कि अब राम सेतु के पत्थर पानी से इतने नीचे तक ही पाए गया है यानि तब राम सेतु के पत्थर सता पर रहे होंगे और वो पूल के शकल में नज़र आते होंगे बताया गया है कि राम सेतु का पता चलने के बाद सेतु के पत्थरों में मौझूद सुक्ष्मी जी भी फॉर मेनी फेरा, कोडल, उलाइट्स, आदी के अवसेसों के कार्बेन डेटिंग की गए इनके अवधी भी साथ हजार साल पुराने पाई जाने के बाद ये साफ हो गया कि वालमी के रामाइन में दर्जकाल और राम सेतु के पत्थर एकी अवधी को दर्षाते हैं इन सारे सबुतों और इतिहास के प्रवान के अनुसार ये तो तैह हो गया कि सच में यहाँ पर एक पूल था लेकिन अब इसका अंदर्मान रामाइन काल में भागवान राम के नेत्रत में हुआ या किसी और ने इसे बनाया इस बात पर आज भी विज्ञानिक कुछ भी नहीं बोलते दोस्तों इस वीडियो के दूसरे पार्ट में हम जानेंगे कि केंद्र सरकार दुआरा संचालित एक ऐसे प्रजेट के बारे में जहां विज्ञानिक राम सेतु पर अत्यादुनिक मसेनों का सहरा लेकर उन सारी चीजों को जानने की कोशिश करेंगे जिससे ये पक्का यकीन हो जाएगा कि सच में यहां पहले एक पुल था और ये रामायन काल में है बनवाय गया था दोस्तों आपके मन में राम सेतु को लेकर क्या विचार है अपनी सभी जवाब हमें कमेंट बॉक्स के माधियम से ज़रू लिखीगा मैं हूँ आपको दोस्तों प्रदीप ज़र्दी मिलता हूँ आप सभी साथ एक नए विडियो के माधियम से तब तके लिए अपना खायाल रखीगा